हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो आज की क्लास आप लोगों के लिए Hindi की क्लास होने वाली है, ठीक है। तो Hindi की क्लास में आज हम आप लोगों को क्या पढ़ाएंगे? समास। समास की ऐसी Trick बता देंगे आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। मात्र 10-15 मिनट में आप पूरे समास खत्म कर देंगे, ताकि आप एक दो क्वेश्चन इसमें से पूछे जाएंगे वो क्लियर कर लेंगे, ठीक है। तो सारे टॉपिक आपको पढ़ना ही पड़ेगा, तो बस पाँच दस मिनट क्लास देख लीजिए, बाकी सारे टॉपिक आपको कम, मतलब जो भी इस समास से क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका क्लियर हो जाएगा, गलत नहीं होगा क्वेश्चन, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है। तो आज की क्लास में हमें पढ़ना है क्या? समास। तो चलिए बात करते हैं समास होता क्या है और कैसे पहचानते हैं, सारी बातें आज की वीडियो में हम करेंगे और बिल्कुल बाई Trick से, बस Trick क्या, बस एक चीज याद रखना है कि कैसे इनको हम पहचानते हैं, ठीक। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि समास होता क्या है, ठीक है। समास तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है यहीं पे, समास, समास किसे कहते हैं? तो समास किसे कहते हैं? दो या दो से अधिक शब्दों के मेल को, दो या दो अधिक शब्दों के मेल को याद रखना, ना कि वर्ड, शब्दों के मेल को क्या कहते हैं हम? समास कहते हैं। जैसे दो या दो से अधिक शब्द मिलते हैं उसे हम क्या कह सकते हैं, क्या कहते हैं? समास। दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक अधिक शब्दों के मेल को, शब्दों के मेल को समास कहते हैं, ठीक है। तो देखो समास, अब आपको समास पढ़ने कितने हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है। समास मेन टॉपिक है समास, एक दो क्वेश्चन जरूर बनते हैं। चलिए कौन कौन से समास पढ़ने हैं आपको, चलो बना लो और अपना वही पुराना वाला फंडा डायग्राम जो टेढ़ी मेढ़ी लाइनों वाला होता था, ठीक है। तो नंबर वन आपको क्या पढ़ना है, नंबर वन बताओ क्या पढ़ोगे, जल्दी बताओ। तो नंबर वन आपको पढ़ना है अव्ययीभाव समास, ठीक है, अव्ययीभाव समास, ठीक है। नंबर दूसरा पढ़ना है आपको क्या, नंबर दूसरा क्या पढ़ना है? द्विगु समास। नंबर तीन पढ़ना है द्वंद्व समास। नंबर चार पढ़ना है क्या? कर्मधारय। और नंबर लास्ट में पढ़ना है क्या? बहुव्रीहि, ठीक। बस एक दो तीन और दो चार एक पांच, बस काम खत्म। यही पांच समास पढ़ना है, बस काम खत्म, ठीक है। एक और पढ़ना है, एक और पढ़ना है, सॉरी छह पढ़ना है ना ऊपर टोटल भाई, तो इसको यहाँ पे ले आओ, तत्पुरुष, ठीक है। उसके बाद कर्मधारय। चलो चलो अब बात करते हैं, देखो अव्ययी भाव समास क्या होता है और कर्मधारय समास क्या होता है, द्वंद्व द्वंद्व समास क्या होता है, द्विगु समास क्या होता है और तत्पुरुष समास क्या होता है। इनको सबको पहचानने की Trick एक ही Trick है। क्या Trick है तो सभी को देखेंगे हम कैसे पहचानते हैं। देखो अव्ययी भाव समास आपको जब भी मिल जाए तो क्या, जल्दी बताओ, तो अव्ययी भाव समास जब भी मिल जाए तो याद रखना उससे पहले अव्यय लगा होगा। क्या अव्यय, जैसे अव्ययी भाव समास में हमेशा क्या पूर्व पद प्रधान होता है, क्या हमेशा पूर्व पद प्रधान होता है। अगर पूर्व पद को हटा दो तो फिर लास्ट वाले का कुछ मतलब होगा, ठीक है। पूर्व पद प्रधान होता है और बाकी सभी समासों में इसमें क्या होता है, इसमें और इसमें और इसमें और इसमें, ठीक है। देखो द्विगु समास में क्या होता है, द्विगु समास में क्या होता है, उत्तर पद प्रधान होता है, इसमें भी उत्तर पद प्रधान होता है, इसमें भी उत्तर पद प्रधान होता है, इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं। क्या लिख लो, दोनों पद, द्वंद्व, दोनों पद प्रधान, उत्तर पद प्रधान, इसमें भी उत्तर पद प्रधान, इसमें भी उत्तर पद प्रधान, ठीक है। इसमें कोई तीसरा, ठीक है, कोई तीसरा, दोनों नहीं होंगे, ना पहला होगा ना दूसरा, ये नहीं होंगे, कोई तीसरा होगा, ठीक है। चलो तो इसमें क्या होता है, हमेशा पूर्व पद प्रधान, पूर्व पद प्रधान, बस ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपकी परीक्षा में आपसे, ठीक। अब देखो इनको कैसे पहचानते हैं, तो इसमें हमेशा पहले क्या अव्यय लगा, अव्यय लगाओ। तो अव्यय आप जानते हैं, जो पहले अव्यय लगाओ, तो जैसे हमने लिख दिया आपको, क्या लिख दिया, प्रतिदिन, अगर प्रति हटा दो तो लास्ट में क्या बचेगा, दिन, ठीक है। तो हमारे पास कौन सा पूछा जाए, प्रतिदिन, ठीक। यथाशक्ति, यथा हटा दो तो शक्ति अलग हो जाएगी हमारी, हो जाएगी कि नहीं, ठीक है। तो ऐसे भी बहुत सारे, भर पेट, भर अलग अलग हटा दो तो क्या हो जाएगा हमारे पास, भरपेट, ठीक है। और इसी में देखो कोई डबल अक्षर आपको दिया जाए, जैसे मान लो आपको दिया धीरे धीरे, धीरे धीरे, तेज तेज, डबल अक्षर, ठीक है। भाग भाग, एकदम दिया है, भाग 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 भाग, चलो चलो, ठीक। जब भी कोई डबल शब्द है तब भी हमारा क्या हो जाएगा, अव्ययी भाव समास, ठीक है। तो इसमें जिसमें भी अव्यय पहले लगाओ समझो वो अव्ययी भाव समास। तो प्रति हटा दो दिन का अलग अर्थ होता है, यथा हटा दो शक्ति का अलग, भर हटा दो पेट का कोई अलग, धीरे धीरे हो गया, तेज तेज, चलो चलो, भागो भागो, ये सभी क्या होते हैं हमारे पास अव्ययी भाव समास। बस पहचान लेंगे अव्ययी भाव समास, जब भी आपको अव्यय आगे दिख जाए तो हम लोग वो अव्ययी भाव समास। अब चलते हैं देखो द्विगु समास। द्विगु में आपको क्या दिख रहा है, द्विगु, द्विगु, दुई गु, द्विगु, दुई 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 दिख रहा है, द्विगु, ठीक है। तो मतलब इसमें जब भी आपको क्या दिख जाए, गिनती, गिनती, दिगु देखो दुई मिल रहा है यहाँ पे, दिगु दुई, गिनती जब भी आपको दिख जाए संख्या कोई, ठीक है, गिनती संख्या कोई दिख जाए आपको, समझ लो वो कौन सा हो गया, सम बताओ कौन सा हो गया, कौन सा हो गया बताओ, तो वो हमारा हो जाएगा कौन, दिगु समास। जैसे चौराहा मतलब चौराहा, तो चार रहा है ना, ठीक है, तो कितनी है चौराहा मतलब गिनती दी है ना, जैसे चौराहा हो गया, तिराहा हो गया, ठीक है, चार पाई हो गया, ठीक है, और भी कोई चीजें हो गई जो भी मतलब गिनती में आती हैं, तिराहा हो गया, चौराहा हो गया, चारपाई हो गया, ठीक है। चलो अब चलते हैं, देखो और भी एग्जाम्पल हम बाद में आपको लिखा देंगे, तो पहले हम चीजें समझ लेते हैं पहले, ठीक। और दोनों पद प्रधान होते हैं द्वंद्व। देखो द्वंद्व में आपको क्या दिखता है, द्वंद्व, तो द्वंद्व में जो आधा ना दिख रहा है ना, ये इसी का खेल है। तो ये आपको जब भी दिख जाए ये वाला डैश चिन्ह, समझो वो हमारा कौन सा होगा, द्वंद्व समास। तो जैसे आप हम लिखते हैं क्या, माता पिता, तो माता पिता ऐसे लिखते हैं बीच में डैश लगा के, भाई बहन, पापा मम्मी, मामा मामी, ठीक है। तो जब भी आपको ये डैश का चिन्ह मिल जाए, जहां पे भी आपको डैश का चिन्ह मिलता है, समझो वो हमारा क्या होता है, द्वंद्व। द्वंद्व आधा ना जो दिख रहा है यही डैश का काम करता है, ये आधा ना दिख रहा है ये डैश का काम करता है ये वाला, ठीक है, याद रखना। बस समझ जाओगे ना द्वंद्व समास कौन सा होता है, आप समझ जाओगे, आप कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। मैं क्वेश्चन भी करवाऊंगा आप लोगों को, आपको बताना है कि कौन सा इसमें से क्वेश्चन ठीक है, इतना चीज पढ़ाने के बाद, ठीक है। अब चलते हैं कौन सा, तत्पुरुष समास, इसका सबसे ज्यादा खेल है। तो तत्पुरुष समास को हम कैसे पहचानते हैं, तत्पुरुष समास में हमेशा क्या होते हैं, कारक चिन्ह, कारक चिन्ह होते हैं। तो याद रखना कारक चिन्ह जिसमें भी आ जाए समझो वो तत्पुरुष समास है। जैसे आपके इस कुछ एग्जाम्पल लिखवाते हैं, जैसे जैसे लिख दें, ठीक, इसमें आपको देखो डैश दिख जाए या, या फिर और, और जहां पे भी दिख जाए, देखो याद रखना और, और लगा देना। देखो जहां पे माता और पिता, माता पिता, माता और पिता, भाई बहन, भाई और बहन, पापा मम्मी, पापा और मम्मी, मामा और मामी, ये और का निशान आपको दिखेगा, ठीक है। चलो अब देखो तत्पुरुष समास में क्या होते हैं, सभी कारक चिन्ह। तो सभी कारक चिन्ह नहीं होते, दो कारक चिन्ह छोड़ के, कौन सा एक कर्ता छोड़ के, कौन सा एक कर्ता छोड़ के, एक लास्ट लास्ट बार कौन सा संबोधन छोड़ के। तो कितने होते हैं कुल कारक चिन्ह, आपको हमने बताया है कुल होते हैं आठ, आठ में तो जो छोड़ दो तो कितने, छह कारक चिन्ह, छह कारक चिन्ह। देखो कर्म, कर्ता ने कर्म को कर्ण से संप्रदान, अपादान, ठीक है, कर्म कर्ण संप्रदान अपादान और अधिकरण, एक और होगा, कौन सा बोल रहे हैं, एक संबंध, ठीक है, ठीक, ये चीजें आपको दिख जाए। जैसे कर्म, देखो कर्म का देखो आपको एग्जाम्पल मैं दिखा रहा हूं, कर्म का एग्जाम्पल देखो, इनमें सभी के एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं ताकि आप लोग समझें। देखो कर्ता ने कर्म को होता है, कर्ण से दिख जाए, संप्रदान के लिए, ठीक है, अपादान से अलग, और अधिकरण में पर, संबोधन वो संबंध का की के, ठीक, ये अक्षर दिख जाए। अब देखो, अब मैं आपको बताता हूं इसमें से कुछ उदाहरण जो आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। जैसे जैसे मैं आपको बताता हूं, जैसे जैसे आपको कहीं दिखता है मालगाड़ी, तो मालगाड़ी को क्या कहते हैं, तो मालगाड़ी को बताओ, मालगाड़ी लिखा है, जैसे एग्जाम्पल यहाँ पे समझो, मालगाड़ी लिखा है, मालगाड़ी, तो ये बताओ कौन सा समास है, तो हम इसमें क्या लिखेंगे, माल। तो मालगाड़ी क्या होता है, माल के लिए गाड़ी होती है ना, माल के लिए गाड़ी, माल के लिए गाड़ी, तो के लिए कहां पे है, जहां पे के लिए है तो वो कौन सा है, तो तत्पुरुष समास, लेकिन कौन सा तत्पुरुष समास है, तो के लिए संप्रदान तत्पुरुष, कौन सा संप्रदान तत्पुरुष लगा देंगे तुरंत, ठीक है। आप चलो देखो, जैसे मान लो आपके पास लिखा रसोई घर, रसोई घर, तो क्या हो गया, रसोई के लिए घर होता है ना, ये कौन सा होता है, रसोई के लिए घर, रसोई के लिए घर, जो रसोई घर होता है रसोई के लिए, तो ये भी हमारा कौन सा हो गया, संप्रदान हो गया कि नहीं हो गया, जनी बताओ, ठीक है, हो गया ना। जैसे पाठशाला, जैसे आपको लिखा है यहीं पे पाठशाला, तो पाठ मतलब पढ़ने के लिए कोई शाला बनी होती है ना, पाठशाला। जैसे गौशाला, जैसे गौशाला, तो गाय के लिए शाला, जो गाय का घर होता है उसी को गौशाला कह सकते हैं ना, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं। अब जल्दी बताओ, जैसे आपको लिखा है व्यर्थ, जिसका अर्थ चला गया उसको व्यर्थ कहते हैं, चलो उसका मतलब ही अलग है, चलो ठीक है। अब देखो, अच्छा जैसे आपको लिखा है, जैसे आपको लिखा जलयान, मतलब जल पर चलने वाला यान, जलयान लिखा है, तो पर कहां पे है बताओ, जलयान लिखा है, जलयान लिखा है, तो जलयान का मतलब क्या होता है, जल में चलने वाला यान, मतलब जल में चलने वाला यान कौन था, जल में, में दिखा है तो क्या अधिकरण लगा दोगे, क्या अधिकरण, जल में चलने वाला, जल में चलने वाला, तो क्या हो गया हमारे पास, जलयान। और भी देखो एग्जाम्पल फटाफट, मजा आएगा। देखो घुड़सवार, घुड़सवार लिखा है, तो घुड़सवार का मतलब क्या होता है, घुड़सवार, घुड़सवार, घुड़सवार का मतलब क्या था? घोड़े पर सवार, तो अधिकरण वाला निकल गया है कि नहीं? घुड़सवार, ठीक है, समझ में आया। राजपुत्र, जैसे राजपुत्र लिखा है, कहीं पे लिखा है राजपुत्र, राजपुत्र, तो इसको हम क्या कह देंगे, इसको हम क्या कहेंगे, जल्दी से बताओ। राजपुत्र को हम क्या कह देंगे बताओ? तो राजपुत्र को क्या कहते हैं? राजा का पुत्र, उसी को तो बोलते हैं राजा का पुत्र, राजपुत्र, राजा का पुत्र, ठीक है। चलो और भी देखो, और भी बताएं क्या, या फिर यहीं पे मजा आ जाएगा। चलो योगदान बताओ, योगदान, योग का दान, ठीक है, योग के लिए दान या वो योग का दान, ठीक है। अब देखो और भी थोड़े बता देते हैं, चलो और भी, चलो ये थे हमारे पास। देखो गगन चुंबी, गगन चुंबी का मतलब क्या होता है? गगन को चूमने वाला, ठीक है, गगन को तो करता नहीं कर्म को, गगन को चूमने वाला तो गगन चुंबी, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ तत्पुरुष समास के उदाहरण, ठीक है। तो आप समझ जाइए, जब भी तत्पुरुष समास का कोई उदाहरण निकलता है तो हम समझ जाएंगे कि हमारा तत्पुरुष समास है, ठीक है। अब चलते हैं, देखो अब चलते हैं आगे नेक्स्ट कर्मधारय समास। तो कर्मधारय समास क्या होता है? कर्मधारय समास, देखो कर्मधारय समास क्या होता है? तो कर्मधारय समास वो होगा जहां में आपको क्या विशेष विशेषण दिख जाए, विशेष और विशेषण, ठीक है। तो पहले विशेष हो उसका विशेषण, मतलब विशेषण की कोई विशेषता बताता हो उसे हम क्या कह सकते हैं? तो क्या कह सकते हैं जल्दी बताओ, क्या कह सकते हैं हम उसे? कर्मधारय समास या उपमेय उपमान की विशेषता बताओ। जैसे आपको पहले कोई विशेषण दिख गया, ठीक है, जैसे जैसे देखो नील कमल, विशेष विशेषण आपने हमने पढ़ा दिया आपको, विशेषण जहां पे दिख जाए आपको, ठीक है। तो जैसे लिखा है यहाँ पे नील कमल, तो देखो जब भी कर्मधारय समास और बहुव्रीहि समास की बहुत लड़ाई होती है। क्यों लड़ाई होती है? तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो जहां पे क्या नाम कर्मधारय समास होता है और बहुव्रीहि समास होता है, तो हम कर्मधारय समास नहीं लगाते, बहुव्रीहि समास लगा के चले आते हैं। तो ये रियल बात है, बहुव्रीहि बड़ा होता है कर्मधारय से, याद रखना, ठीक। जैसे लिखा नील कमल, नील कमल, मृग नयन, मृगनयनी, ठीक है, नील कमल हो गया, मृग नयनी हो गया, और भी देखो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। देखो पीताम्बर हो गया, ठीक है, पीताम्बर हो गया, और क्या है, नीलकंठ हो गया, ठीक है, नीलकंठ। तो देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है, देखो यहाँ पे आपको कहीं पे दिख रहा है कि विशेषण कुछ चीजें हैं जो विशेष विशेषण है, कुछ चीजें दिख रही हैं, जैसे नीलकंठ, वो नील और कंठ, कंठ कैसा है? नीला, कमल, नील कमल, नीले कमल कैसा है? नीला मतलब नील कमल, ठीक है। उसके बाद मृग नयन कैसी है? मृग के समान। पीताम्बर, ठीक है, अंबर कैसा है? पीताम्बर मतलब, समझ रहे हो। तो कुछ चीजें आपको विशेषण की तरी, तरीके से दिख रही हैं, जैसे जैसे आपको इसमें दिखा है देखो नील कमल जैसा आपका नील कमल अलग अलग हो जाता है, नील प्लस कंठ नीलकंठ, नील प्लस कमल, पीत प्लस अंबर पीताम्बर, महा प्लस देव, महादेव भी एक लिख लो, महादेव, महा प्लस देव, ठीक है, महा प्लस देव इनको कह सकते हैं, ठीक है, समझ रहे हो, पीत प्लस अंबर। तो इनका अलग अलग अर्थ होता है, नील का अलग अर्थ होता है, ठीक है, और उसका अलग होता है, ठीक है। द्विगु समास हो गया हमारा और द्वंद्व समास भी हमारा हो गया, तत्पुरुष कर्म दिया। अब चलते हैं हम बहुव्रीहि समास की तरफ। किसके चलते हैं? बहुव्रीहि समास, कोई तीसरा अर्थ हो। जैसे बात करते हैं बहुव्रीहि समास, तो बहुव्रीहि समास कहता है इसमें क्या हमने आपको बताया कोई तीसरा अर्थ निकले। जैसे अब आपको एक चीज दी है, हमने कहा इनकी इनकी लड़ाई होती है और क्या ना कर्मधारय, कर्मधारय समास की और किसकी किसकी, बहुव्रीहि की। तो यहाँ पे भी देखो नीलकंठ जहाँ पे ये लिखा है तो नीलकंठ यहाँ पे भी हो जाएगा। क्यों हो जाएगा भैया? इनकी इनकी लड़ाई होती। तो जब भी आपको बहुव्रीहि समास और कर्मधारय समास मिले तो हमेशा बहुव्रीहि समास लगे। नीलकंठ है तो नीलकंठ, इसमें देखो नीलकंठ का मतलब नीला है कंठ, ठीक है, कंठ कैसा है? नीला। यहाँ पर नीलकंठ का मतलब देखो क्या है, नीला कंठ, नीला है कंठ जिसका अर्थात तीसरा शब्द निकले, किसका है नीला कंठ बताओ? अर्थात शिव। किसका है नीला कंठ? अर्थात निकले तीसरा अक्षर निकल के आ रहा, नीला है कंठ जिसका अर्थात भगवान शिव, ठीक है। चलो एक तो ये यहाँ पे ये चीज आपको मिल गई, नीला है कंठ जिसका तो अर्थात शिव। अब देखो यहाँ पे लिखो चक्रपाणि, ठीक है, तो चक्रपाणि का मतलब चक्र है पाणी हाथ में जिसके अर्थात कौन, देखो चक्रपाणि तीसरा अक्षर निकल के आएगा, देखो चक्रपाणि, तो किसके हाथ में चक्र है बताओ, किसके हाथ में चक्र है? चक्रपाणि कौन होता है, किसके हाथ में चक्र है जिसके हाथ में, अर्थात भगवान विष्णु, ठीक है, कौन है? भगवान विष्णु। तो ये कुछ चीजें हैं जो हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। ऐसे ही मतलब कोई तीसरा शब्द निकलेगा, समझो आप देखो सुंदर, देखो सुलोचना जैसे है, सुंदर है लोचन जिसका अर्थात कौन होती है, सुलोचना कौन होती है? सुलोचना हम किसे कह सकते हैं? सुलोचना पता किसे कहते हैं? जो सुंदर है नारी, सुंदर नारी को हम, सुंदर है जो अर्थात तो नारी, नारी ही सुंदर होती है, तुम लोग नहीं सुंदर हो, ध्यान रखना, ठीक है। सुंदर लोचन, सुंदर है लोचन जिसका, सॉरी लोचन जिसका, किसका लोचन सुंदर होता है? अर्थात नारी, ठीक है। इसी प्रकार देखो हमेशा तीसरा शब्द जब निकले समझो वो हमारा किसमें जाता है, हमेशा बहुव्रीहि समास में जाता है, याद रखना दोस्त, हमेशा, ठीक है। जैसे चंद्रमौली लिखा है, चंद्र है सिर पर जिसका अर्थात शंकर, ठीक है, चंद्रमौली जैसे लिखा है चंद्रमौली, तो किसके सिर पर चंद्र है, तो बताओ किसके सिर पर चंद्र है, जल्दी से बताओ, बताओ किसके सिर पर चंद्र, सबको मालूम किसके है, भगवान शंकर जी महाराज, विष्णु शंकर जय हो शिव शंकर, ठीक है। चलिए तो तीसरा अर्थ जब भी निकले, पीताम्बर पीले हैं बर्त जिसके, अर्थात, ठीक है, इसी प्रकार जैसे नीला है कंठ जिसका, अर्थात, तो अर्थात का मतलब निकल के आए, समझो हम समझ जाएंगे कि हमारा ये बहुव्रीहि समास। और भी कुछ उदाहरण आपको बता देते हैं ताकि आप लोग इसमें डाउटफुल ना हो, ठीक है। जैसे जैसे आपको कुछ उदाहरण मैं बता रहा हूं जिससे आप समझे। जैसे दस मुख, दस है मुख जिसके, किसके हैं दस मुख बताओ कौन है भैया? वही है, एक ही आदमी, एक ही आदमी है जिसके दस मुख है। देखो यहाँ पे लिखे दे रहा हूं दस मुख, दस मुख किसे कहते हैं? तो मतलब कुल चीजें ये समझ में आए कि कोई तीसरा अक्षर इसमें होगा जरूर। दस मुख लिखा है, क्या लिखा है? दस मुख। तो दस मुख किसके दस मुख होते हैं? किसके दस मुख होते हैं? रावण के। किसके? रावण के, ठीक है। इसी प्रकार देखो दस मुख हो गया, और भी कुछ चीजें हो गई जो हम जैसे जैसे हमारा होगा पीताम्बर, पीते पीले हैं, पीत है अंबर जिसका, मतलब पीत है अंबर जिसका, ठीक है। चलो देवराज वो है जो देवों का राज है, तो कौन है? देवराज। देवों का राज कौन है? देवराज। तो देवों के राज आपको पता है कौन होते हैं? कौन होते हैं बताओ, जल्दी बताओ। इंद्र महा, इंद्र, इंद्र महाराज, ठीक है। तो देवों के राज यही होते हैं, याद रखना भाई साहब। घनश्याम वह जो जिसका बढ़ के घन बादल के समान है, ठीक है, तो वो कौन है हमारे पास? भगवान कृष्ण जी, ठीक है, याद रहेगा ना। गिरिधर वह जो गिरी पहाड़ को धारण करने वाला कृष्ण, जेबी त्रिशूल, तीन तीन शूलों का समूह शिव के अस्त्र का नाम है, ठीक है। चलो तो कुल मिला के आपको तीसरा शब्द मिल जाए वो हमारा कौन सा होता है? बहुव्रीहि समास, ठीक है। तो अब हम चलते हैं, हमारी क्लास यहीं पे समाप्त होती है, बस हम चीजें समझ जाएंगे। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। तो जल्दी से आपको बताना है क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। चलो क्वेश्चन नंबर वन आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, समास के पदों को अलग अलग करने को क्या कह सकते हैं बताओ? तो बताओ समास को अलग अलग पद कहते हैं तो क्या कह सकते हैं हम उसको, ठीक है, क्या कह सकते हैं? समास, समास विग्रह कहते हैं ना इसको। समास के पदों को अलग अलग करेंगे मतलब विग्रह कर देंगे, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर दो लिखा है, अनुरूप में कौन सा समास है? अनुरूप में बताओ कौन सा समास है? अनुरूप, तो अनुरूप है, बताओ अनुरूप क्या लिखा है? अनुरूप, अनुरूप में कौन सा समास है? तो इसमें क्या हमेशा क्या देखना है, अव्यय होगा पहले, तो अव्यय अगर इसको हटा दो, अनु हटा दो, तो बाद में क्या बचा? रूप। तो रूप का कोई मतलब होगा ना, तो रूप तो कौन सा दो, जब भी आपको अव्यय पहले दिख जाए तो अव्यय भाव समास होता है, याद रखना है, ठीक है, ठीक है। चलो अब देखो प्रत्यसंग किस समास का उदाहरण है बताओ? प्रतिसंग तो बताओ प्र, वो सॉरी प्रत्यंग, तो प्रतिधन अंग, तो क्या हो गया हमारे पास? जब भी आपको पहले अव्यय दिख जाए, अव्यय हटा लो तो समझो अव्यय भाव समास। तीसरा हो गया। चौथा देखो आमरण, आमरण में बताओ कौन सा समास है, जल्दी से बताओ। आमरण, आधन मरण, तो कौन सा हो गया हमारा पास? ये भी अव्यय भाव समास। यथाशक्ति आपको बताई दिया कौन सा अव्यय भाव समास, ठीक है। अब चलते क्वेश्चन नंबर छह, भीष्म पितामह आजीवन शादी करने वाले का प्रण लिया रेखांकित शब्द का समास, तो आजीवन में कौन सा समास है? आजीवन, आ हटा दो धन जीवन, तो जीवन का अर्थ अलग होता है, आ का कोई अर्थ ही नहीं, तो कौन सा समास? अव्ययी भाव समास, याद रखना दोस्त, ठीक है।
यथा संभव, यथा हटा दो संभव हो जाएगा, ये भी हमारा अव्ययीभाव समास में चला जाएगा। चलो अब क्वेश्चन नंबर आठ, जिस समास का पूर्व पद और पहला पद प्रधान हो तो उसको क्या कौन सा समास कहते हैं? तो पूर्व पद प्रधान हमने क्या बताया था कौन से में होता है? तो इसमें देख लो, इसमें देखो उत्तर पद प्रधान, दोनों पद प्रधान, उत्तर पद उत्तर पद, कोई तीसरा पद, तो पूर्व पद यानी एक ही होता है जो हमारा अव्ययीभाव समास होता है। ठीक है, आठ नंबर हो गया। नौ नंबर प्रतिमान में समास, ये भी आपको पता होगा कौन सा होता है, जल्दी से बताओ। प्रतिमान में समास, तो प्रतिमान में समास आप समझ जाएंगे कौन सा होता है, प्रतिधनमान। ठीक है, रातों रात, हमने कहा था चलो चलो भागो भागो तेज से धीरे धीरे रातों रात, मतलब क्या है शब्द चेंज, मतलब शब्द चेंज नहीं हो रहे, शब्द रिपीट हो रहे, तो रिपीट हो तो क्या कह देंगे अव्ययीभाव समास। ठीक है, रातों रात। चलो अब देखो सरासर में कौन सा समास है? सरासर, तो सरासर मतलब सरासर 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 हो रहा है, मतलब चेंज वही हो रहा है रिपीट, तो ये भी हमारा अव्ययीभाव समास। धीरे धीरे, तो बताओ धीरे धीरे कौन सा होगा? ठीक है, भरपेट बताओ कौन सा होगा? भरपेट, जल्दी से बताओ भरपेट कौन सा होगा? भर अलग हटा दो तो पेट, तो भरपेट हो गया, जल्दी से बताओ। ठीक है, चलो अब चलते क्वेश्चन नंबर चौदह, इनमें से कौन सा पूरी तरह तत्पुरुष समास से संबंधित है? तो तत्पुरुष समास में बताना है, देखो तत्पुरुष समास से संबंधित है, हमने आपको क्या पढ़ा, तत्पुरुष समास कहाँ गया, ये गया, तो हमने क्या किया उत्तर पद प्रधान, इसमें पूर्व पद प्रधान होता नहीं, इसमें पूर्व पद संख्यावाची होता नहीं, तो पूर्व पद संख्यावाची कौन सा होता है? तो कौन सा होता है हमारे पास द्विगु समास। ठीक है, और इसमें पूर्व पद अव्यय होता है, तो चलो नहीं होगा। ठीक है, समझ में आया आपको? तो बताओ कौन सा आंसर होगा इसमें? इसमें प्राय उत्तर पद प्रधान होता है, कौन सा होता है प्राय उत्तर पद क्या होता है जल्दी से बताओ, क्या होता है उत्तर पद भाई जल्दी से बताओ क्या होगा? उत्तर पद हमेशा क्या होता है प्रधान होता है, तो जिसमें उत्तर पद प्रधान होता है उसको हम क्या कह सकते हैं, कह सकते हैं तत्पुरुष समास। चलो पंद्रह नंबर बताओ, हाथों हाथ, हाथों हाथ बताओ क्या होगा, जल्दी से बताओ, हाथों हाथ कौन सा समास है? हाथों हाथ, हाथों हाथ, जल्दी से बताओ, नहीं बता पा रहे हो भाई, देखो हाथों हाथ नहीं बता पा रहे हो। ठीक है, हाथों हाथ बार बार जा रहा है ना, हाथों हाथ दो बार आ रहा है, हाथों हाथ, तो अव्ययीभाव समास। चलो पंद्रह हो गया। सोलह, सेना नायक में समास, सेना नायक, तो सेना सेना नायक, तो इसका बताओ समास बताओ। देखो ऑप्शन आपको पास द्विगु समास, अव्ययीभाव समास, द्वंद्व समास और तत्पुरुष समास, चारों समास दिए हैं, बताओ कौन सा होगा? सेना नायक। तो क्या कहेंगे सेना नायक को? तो सेना का नायक, सेना नायक उसी को बोलेंगे सेना का नायक। तो सेना का नायक कौन? सेना का नायक, जो सेना का नायक उसी को सेना बोलते हैं। तो सेना का नायक, तो का लिखो, कहीं पे लिखा है का संबंध, किसका संबंध है, तो कौन सा जाएगा? तत्पुरुष समास में। ठीक है, राजकुमार, तो राजकुमार बताओ किसमें जाएगा? तो, तो राजा का कुमार, तो कौन राजा का कुमार संबंध जाएगा राजकुमार, तो ये भी हमारा तत्पुरुष समास। कौन सा तत्पुरुष समास है? देखो आजन्म, शीतोष्ण, अष्टाध्यायी, आशातीत, बताओ आशातीत।
तो आशा का तीत, तो आशातीत, ठीक है, समझ लो कौन सा जाएगा, ऑप्शन बी। उपयुक्त समास चिन्हित कीजिए। पथ भ्रष्ट, पथ भ्रष्ट मतलब पथ भ्रष्ट, पथ में जा रहा है भ्रष्ट हो जा रहा है, मतलब पथ से अलग हो रहा है, पथ भ्रष्ट, पथ से अलग, पथ से तो कर्ण से मतलब कहां जाएगा, तत्पुरुष समास जाएगा, बिल्कुल सही। राजपुत्र, बताओ राजपुत्र कौन सा समास है, तो कौन सा समास है बताओ राजपुत्र। चलो आज का लास्ट क्वेश्चन है, राजपुत्र में कौन सा समास है, वो आपको क्वेश्चन के मतलब इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट में देना है, ठीक है। तो ये रहे हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन जो हमने आपको करवाए हैं, ठीक है, और बाकी हमने पूरा समास आपको पढ़ाई दिया है, बताई दिया कि कैसे कैसे हम पहचानते हैं। तो याद रखना इसमें संख्यावाचक याद रखना, जब भी आपको द्विगु समास उत्तर पद प्रधान तो होता है, लेकिन पूर्व पद संख्यावाचक या तो लिख दो, पूर्व पद संख्यावाचक हो, पद संख्यावाचक याद रखना, ठीक है, संख्यावाचक। बाकी उत्तर पद प्रधान तो होता है, पूर्व पद संख्यावाचक होता है, जैसे चौराहा, चौराहा, चार, चार पाई, तिराहा, तीन, ठीक है। तो याद रखेंगे ना। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी सच बताना, कमेंट में जरूर बताना, क्लास में मजा आया कि नहीं। आप पहचान लेंगे ना कौन सा समास कैसा होता है, ठीक है। तो चलता हूं दोस्त, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।